नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। अभी तक आपने पढ़ा था जो इसके C I T S fitter NIMI के part one, part two, part three और पार्ट फोर, पार्ट फाइव, और ये अंतिम पार्ट है इसका Part-6। Part-5 में आपने 165 तक क्वेश्चन सॉल्व किए थे, तो आइए बढ़ते हैं 166 तक, शुरू करते हैं। तो इसमें क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन रेती का एक हिस्सा है। दोस्तों रेती के पार्ट इसमें कौन-कौन सी ये बता रहा है, तो इसका ए पार्ट है हील टिप, और इसका सी ऑप्शन जो आपका हील और टिप दोनों, तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें कह रहा है चित्र में दर्शाए गए औजार की पहचान करें। दोस्तों ये टूल जो दिखाया गया है इसको पहचानना आपको है, क्या है ये। दोस्तों ये टूल आपका जो है हमारी रेती है, तो इसका ए ऑप्शन सही है, फाइल। अगला क्वेश्चन है 168। 168 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कर्तन औजार यानी कटिंग टूल है, कौन सा है। दोस्तों ये हमारी छेनी जो है ये कटिंग टूल है, बाकी स्टील टूल ये मेजरिंग टूल है, ये गुनिया से हम चेक करते हैं, माइक्रोमीटर भी मेजरिंग टूल है, लेकिन छेनी जो हमारा है ये कटिंग टूल है, तो ये सी ऑप्शन सही है। 169 में कह रहा है कि हेक्सा ब्लेड को कैसे स्पेसिफाई करते हैं, हेक्सा ब्लेड को कैसे स्पेसिफाई करते हैं। दोस्तों लंबाई द्वारा, पिच द्वारा और सामग्री के प्र-, प्रकार, तीनों के द्वारा उसको स्पेसिफाई करते हैं। इसका मतलब इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ये सही। अगला क्वेश्चन है 70, किस प्रकार के सामग्री के लिए छेनी को नुकीला कोण बिंदु दिया जाता है। मतलब ये कह रहा है कि किस प्रकार के मटेरियल के लिए जो हमारा चीजल है उसका पॉइंट एंगल वेरी शार्प होता है। तो दोस्तों वो हमारी होती है मुलायम सामग्री, सॉफ्ट मटेरियल, उसके लिए हम शार्प पॉइंट एंगल रखते हैं चीजल का। तो यहाँ पर 170 का सी ऑप्शन सही है। एक सौ इकहत्तरवां क्वेश्चन देखिए, माइल्ड स्टील के लिए जो है छेनी का कटिंग एंगल कितना होगा। दोस्तों वो होता है 55 डिग्री, 55 डिग्री यहाँ पे है, तो वो सही ऑप्शन है। 171 का सी ऑप्शन सही है। 172 क्वेश्चन देखिए, जो चित्र दिखाया गया उसमें ड्रिल मशीन कौन सी है ये पहचानना आपको है। देखिए ये दोस्तों है ये, ये कौन सी ड्रिल मशीन है आपको देखिए, और ये जो ड्रिल मशीन आपकी है ये, ये आपकी है pillar drill machine, pillar drill machine दोस्तों है ये, इसका ए ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं 173 क्वेश्चन में, उसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक ड्रिल होल्डिंग उपकरण है, ड्रिल होल्डिंग इक्विपमेंट है।
डिवाइस है? तो दोस्तों वो हमारा ड्रिल चक। ड्रिल चक से हम ड्रिल होल पकड़ते हैं और कौन सी ड्रिल पकड़ते हैं? जिनकी सैंक जो होती है पैरेलल होती है। पैरेलल सैंक वाली ड्रिल जो है हम ड्रिल चक से पकड़ते हैं। बाकी हेड स्टॉक से हम नहीं पकड़ते हैं, वर्क टेबल से भी नहीं पकड़ते हैं। तो हमारा बी ऑप्शन सही है। 174 क्वेश्चन देखिए, टूटे हुए टैप को हटाने की एक विधि है। दोस्तों कौन सी विधि है? पंच का प्रयोग इससे नहीं होता है, नाइट्रिक एसिड से भी नहीं होता है। यहाँ पर जो सी ऑप्शन है आर्क वेल्डिंग का यूज़ करके, आर्क वेल्डिंग का यूज़ करके हम उसको हटा सकते हैं। तो इसका एक सौ चौहत्तर का सी ऑप्शन सही है। 175 क्वेश्चन देखिए, थ्रेड की पिच की जांच करने के लिए किस गेज का यूज़ करते हैं? दोस्तों वो हमारा होता है screw pitch gauge. Screw pitch gauge द्वारा हम थ्रेड की पिच की जांच करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला 176 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है माइक्रोमीटर किस सिद्धांत पे काम करता है? दोस्तों वो हमारा स्क्रू और नट के सिद्धांत पे काम करता है हमारा माइक्रोमीटर। तो 176 का सी ऑप्शन सही है। 177 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा गांठदार ढलवा लोहा का दूसरा नाम, यानी कि नोडुलर कास्ट आयरन का दूसरा नाम क्या है? दोस्तों उसे हम बोलते हैं डक्टाइल कास्ट आयरन, यानी कि तन्य ढलवा लोहा होता है उसे हम नोडुलर, नोडुलर कास्ट आयरन भी कहते हैं। तो 177 का ए ऑप्शन सही है बिल्कुल ही, बाकी इसमें ऑप्शन इसके नहीं है। और 178 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस कार्बन इस्पात में कार्बन का परसेंटेज सबसे कम होता है? तो लोवेस्ट परसेंटेज किसमें होती है दोस्तों? वो होती है हमारी माइल्ड स्टील में। माइल्ड स्टील में सबसे कम कार्बन प्रतिशत होता है। बाकी हाई कार्बन स्टील, मीडियम और हाई स्पीड स्टील सब में कार्बन का परसेंटेज माइल्ड स्टील की अपेक्षा जो है ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर 176, 178 का बी ऑप्शन सही है। अगला 179 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है कि नॉर्मलाइजिंग एक प्रोसेस होता है हीट ट्रीटमेंट में, इसमें जो कूलिंग जो है हम किस माध्यम से करते हैं, शीतलन किस माध्यम से करते हैं? दोस्तों वो हम धीरे धीरे करते हैं और वायु के द्वारा करते हैं, एयर के द्वारा। तो 179 का सी ऑप्शन सही है। दोस्तों तेल में हम क्वेंचिंग इत्यादि करते हैं, तेल या ब्राइन है सोल्यूशन, इसमें हम क्वेंचिंग करते हैं, लेकिन एयर के द्वारा हम नॉर्मलाइजिंग करते हैं। 80 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है कर्तन क्षमता बढ़ाने के लिए स्टील पर कौन सा ऊष्मा उपचार किया जाता है, यानी कि कटिंग एबिलिटी बढ़ाने के लिए कौन सा हीट ट्रीटमेंट करते हैं स्टील पे? दोस्तों वो हम करते हैं हार्डनिंग। तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आपने दोस्तों सुना सुना होगा कि बहुत सारे टूल होते हैं, वो क्या होते हैं, हार्ड और टेम्पर होते हैं। तो हार्डनिंग हम करते हैं ताकि वो हमारा कर्तन क्षमता बढ़ जाए, और टेम्परिंग इसलिए करते हैं ताकि उसके स्ट्रेस जो हैं वो हट जाएँ। तो यहाँ पर दोस्तों बी ऑप्शन आपका सही है, हार्डनिंग।
एक सौ इक्यासी क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है एक फोर्जिंग टूल दिखाया गया है आपको चित्र में और इस टूल का नाम आपको बताना है कौन सा है। तो दोस्तों देखिए इसको आप, फोर्जिंग टूल है ये और नीचे ऑप्शन है। ऑप्शन दोस्तों ये फ्लैटर दिख रहा है, ये फ्लैटर है ये, तो हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही है यहाँ पे है, ये फ्लैटर है ये। दोस्तों दिख रहा है जो ये फ्लैटर, तो ये सी ऑप्शन फ्लैटर सही है। एक सौ बयासी क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है, नर्लिंग जो है किस स्पीड पे की जाती है दोस्तों, धीमी स्पीड पे की जाती है। नर्लिंग जो हमारी एक ऑपरेशन होता है लेथ मशीन पे, उस पर हम उसको हम धीमी गति पे करते हैं। तो यहाँ पे एक सौ बयासी का सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखिए एक सौ तिरासी, वन एट्टी थ्री, इसमें कह रहा है कि फोर्जिंग प्रचालन का नाम बताया जिसके द्वारा स्टॉक के टुकड़े का अनुप्रस्थ काट बढ़ जाता है, टुकड़े की लंबाई कम हो जाती है। दोस्तों इसमें कह रहा है कि उस फोर्जिंग ऑपरेशन का नाम बताओ जिसमें अगर कोई टुकड़ा है उसकी लंबाई हमें कम करनी है और उसकी मोटाई बढ़ जाती है जब उसको ठोकते हैं इस तरीके से, ये हो जाता है। दोस्तों उसे हम बोलेंगे अपसेटिंग। अपसेटिंग ऐसा प्रोसेस है जब इस पर हम स्ट्राइक करेंगे हैमर के द्वारा तो ये इसकी जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो बढ़ जाएगा और लंबाई कम हो जाती है। तो 183 का बी ऑप्शन सही है। 184 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है T I G, T I G यानी कि टिग वेल्डिंग टार्च होती है, उसका कौन सा भाग जो है इलेक्ट्रोड को होल्ड करता है। दोस्तों वो हमारा होता है कॉलेट। कॉलेट जो है टिग वेल्डिंग में हमारा इलेक्ट्रोड को होल्ड करता है। तो एट्टी, वन एट्टी फोर का बी ऑप्शन सही है। वन एट्टी फाइव क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है कि कौन सा अक्षर जो है, ये आपको ऑप्शन में अक्षर दे रखे हैं, कौन सा अक्षर जो है मूल छिद्र यानी कि बेसिक होल को इंडिकेट करता है। बेसिक होल को इंडिकेट करता है, ई भी नहीं करता दोस्तों, एफ भी नहीं करता है, जी भी नहीं करता है। दोस्तों यहाँ पर जो आपका डी ऑप्शन है लास्ट में, जो कि एच है, एच जो है हमारा बेसिक होल को इंडिकेट करता है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 186 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है एक पॉजिटिव अलाउंस है, धनात्मक अलाउंस जो है हमेशा कैसी फिट होगी अगर धनात्मक अलाउंस होगा, पॉजिटिव अलाउंस, दोस्तों उसमें हमेशा क्लियरेंस फिट होगी। अगर कहीं पर पॉजिटिव अलाउंस है तो वहाँ पे क्लियरेंस फिट होगी। तो 186 का ए ऑप्शन सही है। अगर नेगेटिव अलाउंस है तो उसमें इंटरफेरेंस और ट्रांजिशन भी हो सकती है। तो 186 का ए ऑप्शन सही है। 187 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है बी आई एस सिस्टम में टॉलरेंस के कितने ग्रेड होते हैं, how many grades of tolerance are in the B I S B S I sorry B S I system. दोस्तों वो होते हैं हमारे 18 ग्रेड। बी एस आई प्रणाली में जो होते हैं कितने ग्रेड होते हैं, 18 ग्रेड होते हैं। तो 187 का सी ऑप्शन सही है। 188 देखिए, चित्र में दर्शाए गए गेज को पहचानना आपको, ये कौन सा गेज दोस्तों, ये हमें स्नैप गेज दिखाई पड़ रहा है, तो इसलिए इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, स्नैप गेज।
अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है आपको कथन दे रखे हैं, निम्न कथनों पर विचार करना है। पहला कथन क्या है, एक निरीक्षण आमतौर पर एक संगठित परीक्षा या औपचारिक मूल्यांकन अभ्यास है। दूसरा क्या है इसमें, गुणवत्ता नियंत्रण एक छोटी प्रक्रिया है जिसके द्वारा संस्थाएँ उत्पादन में शामिल सभी कारकों की गुणवत्ता की समीक्षा करती हैं। दोस्तों दो ये हमारे कथन हैं, इस कथन पे इसने कहा है कि इसमें कौन सा कथन सही है। तो दोस्तों इसमें हमारा दोनों कथन हमारे बिल्कुल सही हैं, स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों सही हैं, तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आइए अगले बढ़ते आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इसमें कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा एक एंटी फ्रिक्शन बेरिंग है, कौन सा एंटी फ्रिक्शन बेरिंग है। दोस्तों सॉलिड बेरिंग में भी फ्रिक्शन होता है, ये भी नहीं होगा। उसके बाद थ्रस्ट बेरिंग जो होती है उसमें भी फ्रिक्शन होता है, और जो बाल बीरिंग होती है उसमें फ्रिक्शन नहीं होता, ये क्योंकि ये पॉइंट कॉन्टैक्ट बीरिंग है। दोस्तों यहाँ पे इसीलिए सी ऑप्शन बाल बीरिंग सही होगा, ये एंटी फ्रिक्शन बीरिंग होती है। तो आगे बढ़ते हैं एक सौ इक्यानवे क्वेश्चन की ओर। इसमें कह रहा है कि इसमें कौन सा निम्नलिखित में कौन कन्वेयर का एक प्रकार नहीं है। दोस्तों बेल्ट कन्वेयर भी होती है, रोलर और पैलेट कन्वेयर भी होते हैं, तो ये सारे प्रकार है, लेकिन इसमें डी आपका ऑप्शन जो है इसमें कोई नहीं, ये गलत ऑप्शन है। तो एक सौ इक्यानवे क्वेश्चन के अनुसार हमारा जो है डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं 192 क्वेश्चन की ओर। इसमें कह रहा है कि सामान्य उद्देश्य के लिए खुरदरापन मान को मान को कितने ग्रेड में वर्गीकृत कर सकते हैं, यानी कि for general purpose the roughness value are graded into how many grades, कितने ग्रेड में हम उसको कर सकते हैं। दोस्तों वो हमारे होते हैं बारह ग्रेड, और बारह ग्रेड कैसे, एन वन से लेकर एन ट्वेल्व तक होते हैं। दोस्तों 192 का डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं 193 की ओर। निम्नलिखित में से कौन सी एक सतह अनियमितता है, which of the following is the surface irregularity. दोस्तों खुरदरापन भी होता है और उसके बाद जो तरंगमयता वेवीनेस भी होती है। दोस्तों इसमें सी ऑप्शन इसमें दोनों दे रखे हैं, तो ये बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। रफनेस और वेवीनेस दोनों ही हमारी उससे गुण होते हैं, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं 194 की ओर। इसमें कह रहा है कि आमतौर पर प्रेस कार्य में कार्यखंड को कहाँ रखा जाता है। दोस्तों प्रेस कार्य में जो है, प्रेस वर्क में जो वर्क पीस है उसको हम डाई के ऊपर रखते हैं। जो प्रेस वर्क होता है उसमें वर्क पीस को हम डाई के ऊपर रखते हैं। तो 194 का सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 195 क्वेश्चन देखिए, इसमें कह रहा है ब्लैंकिंग ऑपरेशन हो रहा है, ब्लैंकिंग ऑपरेशन में क्लियरेंस किस पर दिया जाता है। दोस्तों वो हमारा रैम पर क्लियरेंस देते हैं। अगर ब्लैंकिंग ऑपरेशन कर रहे हैं, अगर क्लियरेंस देना है तो हम किस पे देंगे, रैम पे।
तो 195 का सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। 196 देखिए, इसमें कह रहा है कि चित्र में दर्शाया गया रिवेट जॉइंट को आपको पहचानना है। दोस्तों यहाँ देखिए, ये आपका दोस्तों दिख रहा है, ये आपका जॉइंट है। पहली बात तो आपका यहाँ से शो हो रहा है लैप जॉइंट, और इसमें आपकी एक ही लाइन में, एक ही सीध में रिवेट हैं, तो ये सिंगल रिवेटेड लैप जॉइंट हो गया। तो इसका मतलब हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, सिंगल रिवेटेड लैप जॉइंट। आगे बढ़ते हैं 197 क्वेश्चन की ओर। इसमें कह रहा है कि रिविट के बीच की न्यूनतम दूरी रिविट के व्यास का कितने गुना होनी चाहिए, यानी कि ये कह रहा है कि पूछ रहा है पिच, रिविट के बीच की पिच की दूरी जो होती है थ्री डी होती है। डी का मतलब है ये रिविट का व्यास, जो रिविट का व्यास है वो डी है, और दोनों के बीच की दूरी यानी कि थ्री डी होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही है कि रिवेट के बीच की न्यूनतम दूरी जो है रिवेट के व्यास का तीन गुना होनी चाहिए। तो 197 का बी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं 198 की ओर। इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग शक्ति संचरण के लिए करते हैं। दोस्तों पावर ट्रांसमिशन के लिए हम गियर का भी यूज़ करते हैं, क्लच का भी यूज़ करते हैं, और आगे बढ़ते हैं देखिए कपलिंग का भी यूज़ करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, सभी गियर, क्लच, कपलिंग, सब का यूज़ हम कहाँ करते हैं, पावर ट्रांसमिशन के लिए। तो 198 का डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं 199 की ओर। इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अपघर्षक लैपिंग में यूज होता है। Which of the following abrasive is used in lapping. दोस्तों अपघर्षक कण जो है लैपिंग में सिलिकॉन कार्बाइड भी यूज़ करते हैं, एल्यूमिनियम ऑक्साइड भी यूज़ करते हैं और हीरा भी यूज़ करते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ये सभी। तो 199 का डी ऑप्शन सही है। और दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन है 200 नंबर का। इसमें कह रहा है चित्र में दर्शाए गए मशीन को आपको पहचानना है, ये मशीन आपको पहचाननी है। दोस्तों इसे कैसे पहचानेंगे? दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं आप, इसमें टूल जो लगा हुआ है, टूल, ये टूल आपका क्या है, ब्रोच है। अब दोस्तों ऐसी मशीन जिसमें ब्रोच लगा हो तो वो सिंपल सी बात है, वो कौन सी मशीन कहलाएगी आपकी, वो आपकी कहलाएगी ब्रोचिंग मशीन। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ब्रोचिंग मशीन है। दोस्तों ये 200 क्वेश्चन टोटल हो गए आपके, ये निमी के है, फिटर CITS के, और ये अंतिम भाग इसका था छः पार्ट। दोस्तों छः पार्ट आप ज़रूर देखिए, और ये आपका लास्ट यहाँ पे है 200 क्वेश्चन। और इसके लिए आप हमारा part one, part two, part three और पार्ट फोर और पार्ट फाइव भी अवश्य देखें। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।